नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त दिनेश कुमार। स्वागत है आपका the news world 24 में। आज हमारे साथ में मौजूद हैं अंतर्राष्ट्रीय भविष्यवक्ता पंडित रविंद्राचार्य जी। रविंद्राचार्य जी का मानना है कि उनकी जो भविष्यवाणियां हैं वो हमेशा सटीक जाती है। आखिर ये सटीक भविष्यवाणियां वो किस आधार पर करते हैं, किस गणना के अनुसार करते हैं, उनसे हम जानेंगे। इन्होंने कई भविष्यवाणियां की है। इनका दावा है कि इनकी जो भविष्यवाणियां हैं वो हमेशा सटीक होती है। रविंद्राचार्य जी, सबसे पहले तो आपका हमारे चैनल में स्वागत है। एक आप भविष्यवाणियां करते हो, आपने काफ़ी कुछ भविष्यवाणियां की है, तो ये भविष्यवाणियां आखिर आप कैसे करते हैं, किस गणना के आधार पर आप भविष्यवाणियां करते हैं?
भविष्यवाणी क्या है कि हम जैसे किसी की जन्म दिनांक, समय, स्थान लेकर और उस पर शोध करके, स्टडी करके फिर करते हैं हम, क्योंकि बिना आधार के भविष्यवाणी नहीं होती। या तो फेस रीडिंग, हस्तरेखा या जन्म तिथि वगैरह से आधार पर ही हम पूरा उसका स्टडी करके फिर भविष्यवाणी करते हैं। और सबसे बड़ी एक बात और है कि ज्योतिष में क्या होता है, इष्ट प्रबल होना चाहिए। इष्ट जब तक प्रबल नहीं होगा, इष्ट के आधार पर ही हम भविष्यवाणी करते हैं, वो सटीक जाती है। जी।
आपका कहना है कि इष्ट प्रबल होना चाहिए, तो अब तक आपने किन किन की भविष्यवाणियाँ किया है की है जो सटीक हुई है? आपने सीएम योगी जी जो हैं उनके लिए भी आपने भविष्यवाणी की थी, तो वो भी आपकी सटीक गई है। तो ये जो भविष्यवाणियाँ की है आपने अब तक किन किन की भविष्यवाणियाँ की है?
देखो, अभी सीएम योगी आदित्यनाथ की मैंने की थी भविष्यवाणी, वो सटीक गई है। और पहले भी मैंने मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी राजस्थान की भविष्यवाणी की थी, वो भी सटीक गई थी। पिछली बार रामचंद्र जी बोरा की मैंने भविष्यवाणी की थी पाँच लाख वोटों की, वो भी सटीक सौ में से सौ प्रतिशत गई है। आपके चौमू के विधायक रामलाल शर्मा की चौवालीस हज़ार चार सौ तिहत्तर वोटों की भविष्यवाणी मैंने की थी। अभी को नगर पालिका में कांग्रेस का बोर्ड बनेगा, ये भी मैंने अभी भविष्यवाणी की थी, वो भी सटीक गई है। और काफ़ी जैसे फिल्म इंडस्ट्री पे हुआ, खेल कूद वगैरह हुआ, क्रिकेट में काफ़ी खेल जगत में भी मैंने काफ़ी भविष्यवाणी की है, वो सौ में से सौ प्रतिशत गई है। जी।
एक ये जो आपने भविष्यवाणियाँ की है, आपने अभी बताई कि आपने किन किन की भविष्यवाणियाँ की हैं, वो भविष्यवाणियाँ आपकी सटीक गई है। इसके अलावा अभी जैसे ये तो जो जा चुका उसके लिए हो गया, अब आने वाले आने वाले समय में देश के लिए क्या भविष्यवाणी करना चाहेंगे आप? अब 2023 में राजस्थान में भी चुनाव होने वाले हैं, ऐसे में राजस्थान गवर्नमेंट का क्या फ्यूचर रहेगा, क्या कौन क्या चेहरा रहेगा, इसके बारे में भी थोड़ा सा बताइएगा।
देश के लिए तो यही है कि अभी इक्कीस सदी में अपन चल रहे हैं तो विश्व गुरु बनने वाला है और भारत में बिल्कुल शांति व्यवस्था बनी रहेगी और आने वाला समय बहुत अच्छा रहेगा। अब राजस्थान की बात करें तो मैं अभी दोनों सीएम से मिला था, तो उनकी जो जन्म दिनांक, समय और स्थान मेरे को जल्दी मिलने वाला है। वो मिलने पर मैं उनकी अध्ययन करके, शोध करके और चिंतन करके उन पे भविष्यवाणी कर दूंगा। ये जल्दी ही मैं आपको अवगत करा दूंगा। जी।
तो आपने देखा कि ये थे पंडित रविंद्राचार्य जी, अंतर्राष्ट्रीय भविष्यवक्ता। उन्होंने किन किन फील्डों के अंदर भविष्यवाणी किए हैं, कई जो परिचित चेहरे हैं उनके ऊपर की है, राजनीति में हो चाहे वो बॉलीवुड से हो। अब इनकी भविष्यवाणियाँ, इन्होंने दावा किया है कि मेरी भविष्यवाणियाँ जो है वो बिल्कुल सटीक जाती हैं और ये हुआ भी है। अब नेक्स्ट एपिसोड में अब हम आपको बताएंगे इन्हीं प्रकार से कोई जुड़ी हुई अच्छी अच्छी घटनाएं, अच्छे अच्छे जो विद्वान हैं उनके इंटरव्यू के लिए। फिलहाल इस इंटरव्यू में इतना ही। धन्यवाद।